ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्टो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 21 अपरेल गुरुवार की रासी फल के बारे में की यह दिन दुला रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन- उसे इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपोन जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाए भी बताएंगे जिससे आप अपने चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंच सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा तोला राशी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पह प्राप्थ होने की संभवना पाई जाती है यदि आप किसी तरह की कार्य योजनाओं को विस्तार करने की कुशिस करते हैं या किसी नए कार्य का सुबारम करना चाते हैं तो उसमें आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती हैं दोस्तों साथी साथ भूमी भवन वाहन आपको आगे बढ़ाने में साहिता प्रदान करेगी बड़े वजर्गों का इशने और आशिरवाद आप पर बना रहेगा दोस्तों साथी साथ जिस समाचार को प्राप्त करने के लिए आप काफी समय से प्रियास कर रहे थें आज उसमें आपको सफलतावस्य मिलेगी आपने लक्ष के प्रती पूर्ण रूप से एका गर्चित रहें आपको सफलता अवस्य ही प्राप्त होगी ग्यान वर्दक पुस्तकों को पढ़ने में भी समय निश्चित होगा साथी किसी आध्यात्मिक और प्रतिष्ट व्यक्ति का भी आज आपको आशिरवाद वे मार् आजनेतिक गति विदियों से थोड़ी दूरी बना कर रखें इसमें समय वर्थ होने के अलावा और कुछ प्राप्त आपको नहीं होने वाला दिल की अपेक्षा दिमाग से आप निर्ण लें दोस्तों साथी साथ आपका स्वभी मान किसी भी परस्तिती में हिम्मत वे साहस नहीं छोड़ने देता यही आपकी सबसे बड़ी संपत्ती है संतान की शिक्षा से संबंदित कोई आज महत्पपूर्ण कार रहे होगा एक्षित शिक्षा संस्तान में दाखिला मिलेगा अनुबवी तथा जिम्मेदार लोगों का मार्ग दर्सन आपको और अधिक मजबू हो सकता है दोस्तों गलत बात का प्रतिकार करने से एक आरण ही लोग आपके विपक्ष में आएंगे आपको हर काम बड़ी संजिदगी और गंबिरता से करना चाहिए थोड़ी सी भी लापरवाई के परिणाम घातक हो सकते हैं किसी रिष्टिदार के स्वास्थ को लेकर भी आज टेंसन रहेगी विध्यारती हास परिहास वे मनोरंजन आदी के व्यर्थ के काम में पढ़कर अपनी पढ़ाई के साथ समझोता ना करें पैसे के मामलों में भी किसी पर आज आपको भरोसा नहीं करना फाइदे बन रहेगा राज की ए मामलों के कारों में बहुती आपक कोई नया निवेश करने से पहले आप अच्छी तरे से जांच पड़तार कर ले इस समय आर्थिक इस्तिती कुछ मंद रह सकती है घर के बड़े बुजुर्गों वे वरिष्ट सदस्यों के स्वास्त का भी आपको विशेश रूप से ध्यान रखने के आवश्यक्ता है अजन सुधार आएगा साथी साथ घर के लोगों के बीच किसी हलकी फुलकी नोक जोंक वे मतबेद की इस्तिती उत्पन हो सकती हैं किसी रिष्टिदार्च संबंदित कोई एप्रिय समचार आपको विचलित कर सकता है इसलिए आपको धहरे और सैयम बना कर रखना अती आवश्यक तक दे सकता है अपने प्रेम जीवन को गहराई देने का और एक दूसरे को समझने का आज दिन है जीवन साथी वे परिवार जनों का सहयोग आपके आत्मवल वे आत्मविश्वास को बना कर रखेगा और आप तनावमुक्त होकर अपने काम पर ध्यान दे पाएंगे दामप इसे सहयोग देगा साथी माता पिता वे घर के बड़े बजरुगों का आशिरवाद वे इसने आपके आत्मविश्वास को बना कर रखेगा जहां दोस्तों परिवार में आज सांती का बातावर रहेगा संतान की सहबत वे अध्यन से संबंदित जानकरी अवस्ये लेते रहे किसी पुराने मित्र के मिलने से हर देख खुसियां आपको आज प्राप्त होंगी दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका वेवसाय केरियर कैसा रहने वाला हैं दोस्तों आज आस्मिक धनलाब के प्रबल योग बन रहे हैं परतिस परदाओं पर आज आप विजह प्राप्त करेंगे नई कार्रे सुरू करने के लिए समय आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा साती सात कार थित्र में भी काम की अदित्ता रहीगी और दिन भगदोड में वेतीत होगा दोस्तो साती सात आप पिछले कुछ समय से अपने व्यपार में जी तोड़ मेहनत वे परिश्रम कर रहेते काफी हद तक आपको इसके सकारात्मक प्रिणाम हांसिल होंगे तथा कारोबार के विस्तार संबंदित नई योजनाय भी बनेंगी जो आपके लिए अवस्ते ही लाबदाइक साबित होंगी वेवसाय में नेने प्रियोगों पर अमल करना आपके लिए आवशक है क्योंकि वरतवान इस्तिती के कारण कारों के नीती में परिवर्तन जरूरी है अगर आप शेयर्स भूमी आदी में निवेस करने का प्रोग्राम बना रहे हैं तो आप इसमें निवेस कर सकते हैं यह समय आपके काफी अनुकूल है जो की आगे चलकर आपके लिए बहुती लाबदाइक साबित होगा। दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है। दोस्तो आप अपने सेहत की छमताओं को बनाए रखते हुए अपने समी कामों को पूरी साररिक छमता के साथ करने में सफल हो सकेंगे। दोस्तो आज आपका स्वास्त बहुती अच्छा रहेगा। आज आप अपने आपको तनाव मुक्त और काफी उरजावान महसूस करेंगे। साती साथ दोस्तों अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशेश हुपाय क्या है दोस्तों आज आप इस नान आदी से निर्वत्र होने के बाद तुलसी के पेड़ पर कच्चा दूद चड़ाएं और मनी मन भगवान श्री हरी विश्णुजी का मंत्र ओम नामो भगवते वाशुदेवाए नमाहां मंत्र का आप जाप करते रहें और अपनी मनों काम नहीं मांगे ज्याद उस्तों ऐसा करने मात्र से ही भगवान श्री हरी विश्णुजी बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों का अंत करेंगे और आपको सीग रही सुब फलो के प्राप्ति होंगी और आपके सभी कार रहे भगवान विश्णूजी के असिरवास से बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भखवान श्रीहरी विश्णो जी का शिरवाद आपको प्राप्त हो शक्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैस श्रीहरी विश्णो वश्चे लिखें और विडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद